इसके पहले पढ़ा था प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, धन पूर्णांक, ऋण पूर्णांक और पूर्णांक, इन पांच टॉपिकों को हम लोगों ने पढ़ लिया था। आज इसी क्रम में हम लोग आगे पढ़ेंगे सम संख्या, विषम संख्या, भाज्य संख्या, अभाज्य संख्या। हमने आपसे एक प्रश्न पूछा था, उम्मीद करते हैं आप उसका जवाब लिख कर रहे होंगे। एक से लेकर पचहत्तर तक के बीच में कुल कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं? एक से लेकर पचहत्तर तक के बीच में कुल कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं? कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं एक से लेकर पचहत्तर तक के बीच में? एक से लेकर पचास तक के बीच में कुल कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं? एक से लेकर पच्चीस तक के बीच में कुल कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग इसको आंसर लिख कर लाओगे, नहीं लिख कर लाओगे दोबारा लिख लीजिएगा कि जो हम प्रश्न पूछते हैं वो हमें याद रहते हैं, हमने कौन से प्रश्न आपसे पूछे थे। आज आगे हम लोग पढ़ेंगे परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या। आइए परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या पढ़ते समय कुछ बातों को ध्यान देते हैं, एक छोटी सी कहानी सुनते हैं। एक कहानी सुनने के साथ साथ अपनी कथा को हम लोग प्रारंभ करते हैं। तीन दो दोस्त थे। कितने दोस्त? तीन दोस्त चले गए होटल में खाना खाने। कहाँ गए? होटल में खाना खाने। पैसे तीनों के पास पूरे नहीं थे, तीनों लोगों ने क्या किया, पैसे मिलाए। मिलाने के बाद कहाँ गए? होटल में खाना खाने गए। सभी ने मिलना कितना? सौ सौ रुपये मिला सबने। कितना मिला? सौ सौ रुपये मिला है। कुल कितना हो गया तीन लोग का? लेकिन जब खाना खा लिए, जब खाना खा लिए तो खाना हो गया तीन सौ नब्बे का। खाना कितना हो गया? तीन सौ नब्बे का। अब ध्यान दीजिएगा, तीन लोगों ने खाना खाया, सौ सौ रुपये मिलाया और खाना कितने का हो गया?
तीन सौ नब्बे।
उनके पास कितने थे?
तीन सौ।
अब अब उनके पास तीन सौ रुपया थे, देने कितने थे? तीन सौ नब्बे रुपया। अब कितना देंगे वो? तीन सौ ही दे पाएंगे, तो नब्बे रुपये क्या हो जाएगा? उधार हो गया। कितना हो गया? अगर व्यवहार ठीक है तो नहीं तो प्लेट धोना पड़ेगा। अब एक लड़के के ऊपर कितने रुपए का खर्च बढ़ा, कैसे पता आपको?
जितना बचा है उसको तीन
मतलब जितना बच्चा उसमें क्या किया हमने, तीन लोगों से क्या किया, डिवाइड कर दिया। इसे कहते हैं परिमेय संख्या। इसे क्या कहते हैं? परिमेय संख्या। इसे क्या कहते हैं? परिमेय संख्या। माने किसी भी धनराशि को किसी भी संख्या से विभाजित करना, भाग देना, बराबर भागों में बांटना, ठीक, या अनुपात में व्यक्त करना क्या कहलाता है? परिमेय संख्या कहलाता है। अब परिमेय संख्या से एक बात और याद आएगा, परिमेय संख्या किसे कहते हैं? परिमेय संख्या वे संख्या है जिन्हें p बटा q के रूप में लिखा जा सकता हो, लेकिन q का मान जीरो ना हो। मतलब परिमेय संख्या वे जिन्हें p बटा q के रूप में लिखा जा सकता हो, लेकिन q का मान किसी भी कंडीशन में जीरो और p एक पूर्णांक हो।
नौ
P क्या हो? एक।
नौ
तो माइनस नब्बे क्या था? माइनस नब्बे क्या है?
अरे ऋण पूर्णांक, देख पूर्णांक हुआ ना, अरे आप पूर्णांक आपको याद है ना, यहां से लेके यहां तक zero, दाएं तरफ जाएंगे तो आप एक दो तीन चार डॉट डॉट बढ़ते जाइए जहां तक जा सकते हैं।
Yes sir, zero
बाईं तरफ आएंगे माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, डॉट डॉट अनंत तक। तो हमने ये देखा इस पूर्णांक के किसी भी का अगर हर उसका डिनोमिनेटर उसका बटे कुछ भी लिखते हैं तो सदैव परिमेय संख्या कहलाती है। Concept clear? किसी का बटा कुछ भी लिख दिया जाए। एक बात, यदि किसी का भी हर या बटा नहीं दिया गया है तो उसका हर सदैव क्या माना जाता है? एक माना जाता है। क्या माना जाता है? सदैव एक माना जाता है। मतलब जैसे अगर राम अकेले खाना खाने होटल गया, राम अकेले खाना खाने होटल गया, उसके पास एक सौ तीस रुपया था। क्या था? एक सौ तीस रुपया था। क्या था? सौ रुपए का खाना खाया, कितना रुपए बचा? कितना बचा? तीस रुपया। अब तीस रुपया को क्या करेंगे, वो कितने लोग को बांटेंगे? अकेले राम है तो राम कितना अकेले है, दो लोग हिस्सा होता बांटे दो करते हैं। तो किसी भी संख्या का यदि कोई बटा ना दिया हो, कोई हर ना दिया हो, तो वहां पे सदैव एक माना जाता है। क्या माना जाता है? सदैव एक माना जाता। कॉन्सेप्ट क्लियर? कोई डाउट? मतलब एक बात और स्पष्ट हो गया, प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक परिमेय संख्या हो सकती है। प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक परिमेय संख्या हो सकती है। हो सकती है कैसे
क्योंकि वो धनात्मक है, जो भी धनात्मक होगा।
sir, एक अपॉन वन अपॉन, उसको पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिखा जाता है।
लिखा जा सकता है? एक लाइन में हम कह सकते हैं जितनी भी प्राकृतिक संख्याएं हैं हम उनका बटा एक लिख सकते हैं, इसलिए वे सभी क्या है? एक। सेंटेंस को ध्यान से सुनिएगा और अगर समझ में आए तो छाप लीजिए, सॉरी लिख लीजिएगा। क्या? प्रत्येक प्राकृतिक संख्या, प्रत्येक धन पूर्णांक एक परिमेय संख्या हो सकता है, किंतु प्रत्येक परिमेय संख्या एक प्राकृतिक संख्या कभी नहीं हो सकता।
Yes sir.
Concept clear?
Yes sir.
प्रत्येक धन पूर्णांक एक परिमेय संख्या हो सकता है, लेकिन प्रत्येक परिमेय संख्या एक धन पूर्णांक।
नहीं हो सकता।
Concept clear? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं ना? चलिए आगे आते हैं। प्रत्येक ऋण पूर्णांक एक परिमेय संख्या हो सकता है, लेकिन प्रत्येक परिमेय संख्या एक ऋण पूर्णांक।
नहीं हो सकता।
Concept clear? अंततः फिर एक लाइन स्पष्ट हुई। आपसे पूछेंगे जीरो बट्टा एक हमने यदि लिख दिया तो क्या यह एक परिमेय संख्या है या नहीं? बस एक लाइन में।
बताइए क्या नाम है आपका?
आनंद।
जी बताइए आनंद जी, क्या यह परिमेय संख्या है या नहीं है?
सर जीरो है पूर्णांक, जीरो पूर्णांक नहीं है कहीं।
अब आप बताइए है या नहीं है? तो हम तो उसीलिए तो आए हैं, उतनी दूर से चल कर आए हैं धक्के खाते खाते बस में।
नहीं सर, नहीं सर।
आप बताइएगा क्या यह, इसको हम पलट देते हैं, क्या यह परिमेय संख्या है?
नहीं।
आ, ओ, वही लिख दिया क्या? क्या नाम है आपका?
ये नहीं है।
संदीप जी बताएं क्या यह परिमेय संख्या है?
नहीं।
नहीं सर,
दोनों नहीं है।
क्यू इक्वल टू जीरो है सर।
वो वाला नहीं है, वन अपॉन
यह परिमेय संख्या क्यों नहीं है?
नहीं है।
तो किसी भी परिमेय संख्या को p बटे q के रूप में लिख सकते हैं, लेकिन q का मान जीरो कभी नहीं हो सकता, इसलिए यह परिमेय संख्या, लेकिन यह एक परिमेय संख्या। कॉन्सेप्ट क्लियर? कोई डाउट? आनंद जी कोई दिक्कत, कोई समस्या? आप लोगों को कोई दिक्कत, कोई समस्या? एक बात स्पष्ट हो गया कि यह दिया गया नंबर क्या है, यह एक परिमेय संख्या है।
इसको क्या कहेंगे?
किसको? ये जब परिमेय नहीं है तो क्या हुआ?
अपर
अब यहां पे जितने भी बच्चे बैठे हैं सब क्या है? सब टेट पास है, सब, इसका मतलब सब टेट, चाहे बी एड हो पी टी सी जितने लोग बैठे सब टेट। तो यहां पे क्या कह रहा है, एक लाइन में कह दिया ये क्यू का मान जीरो। तो एक बात स्पष्ट मुझे करना था कि प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या हो सकता है। क्या हो सकता है? प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या हो सकता है। कोई डाउट, कोई समस्या, कोई दिक्कत नहीं है ना? चलिए इतना आप लोग लिख लीजिएगा, छाप लीजिएगा, समझ लीजिएगा, फिर हम एक एक करके आगे बढ़ते हैं। आराम आराम से लगे, कोई दिक्कत नहीं, विशेष दिक्कत। इसको एक बार लिख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट लिख लीजिएगा आप लोग। तो हमने अंत में यह सीखा कि सभी पूर्णांक एक परिमेय संख्या हो सकती है, लेकिन सभी परिमेय संख्या एक पूर्णांक। आगे बढ़ा जाए। अब परिमेय संख्या में कुछ बातें और आती हैं, जैसे कोई नंबर दिया गया, जैसे दे दिया है एक दशमलव पांच, तो क्या यह एक परिमेय संख्या है? कितना? वन पॉइंट फाइव। क्या यह एक परिमेय संख्या है?
Yes sir.
कैसे?
Sir उसको बना सकते हैं।
हाँ, क्योंकि हम इसे यहाँ पंद्रह लिखेंगे, दशमलव की जगह क्या लिखेंगे, एक लिखेंगे, जितनी दाईं तरफ संख्या उतना जीरो, तो यह हो गया पंद्रह बटा दस, मतलब यह क्या हो गई, एक परिमेय संख्या हो गई।
वो
यह क्या हो गई, एक परिमेय संख्या हो गई। ठीक, अब इसी तरह अगर हम और देखना चाहें two point five four three, क्या इसे कन्वर्ट किया सकता है? जी हाँ, यह तो इसे भी प्राकृतिक सॉरी इसे भी परिमेय संख्या के रूप में लिख सकते हैं। ये लिखेंगे two five four three divided by, यहाँ दशमलव है कितना लिखेंगे वन, कितने नंबर है तीन, एक जीरो दो जीरो तीन नंबर, बात खत्म। दशमलव नीचे एक जितनी संख्या रहेगी उतना लड्डू बढ़ा देंगे। लेकिन यदि जीरो दशमलव तीन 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 अनंत बार हो तो क्या इसे तो क्या इसे हम परिमेय संख्या के रूप में लिख सकते हैं?
जी सर।
कैसे?
जीरो तीन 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 मतलब जितनी बार है बटा फिर दशमलव की जगह एक लिखेंगे नीचे, फिर जितनी बार तीन है
चलिए, इसके लिए इसे आवर्ती दशमलव कहते हैं। जब किसी भी दशमलव की बार बार पुनरावृत्ति हो, कई बार पुनरावृत्ति हो, कुछ नहीं करते, उसके सर पर डंडा मारते हैं,
बारह
बार लगा दिया,
जितनी बार।
क्या हो गया? अगर इसे भिन्न में बदलेंगे तो आगे हम लोग आवर्त दशमलव पढ़ेंगे तो हो जाएगा तीन बटा नौ, तो ये हो जाएगा वन बाई थ्री। ये क्या हो गया? ये अंतोगत्वा एक परिमेय संख्या के रूप में p बटे q के रूप में हमें प्राप्त हो गया। किसके रूप में? P बटा q के रूप में अंत में हमें एक बटा तीन प्राप्त हो गया। इससे स्पष्ट होता है यह भी क्या है, एक परिमेय संख्या है।
सर एक बार और
ठीक, क्या हुआ? अभी बाद में मैंने कहा ना, खाली इतना जानिए कि एक बटा तीन होगा और एक बटे तीन को जब दशमलव में बदलेंगे तो ये आ जाएगा। मतलब यह कितना भी बड़ा मान क्यों ना, इसे a बटे b या a अनुपात b या p बटे q के रूप में लिखा जा सकता है, तो वह सदैव एक परिमेय संख्या होगी। वह क्या होगी? सदैव एक परिमेय संख्या होगी। कोई समस्या यहां से? कोई दिक्कत?
सर वहाँ तक तो सही समझ में आ गया, थ्री अपॉन नाइन दिया है सर।
इसको हम एक बटा तीन लिखेंगे, एक बटा तीन को जब भाग देंगे तो जीरो दशमलव तीन आएगा, तीन की पुनरावृत्ति बार बार होगी, इसलिए इसे p बटा q के रूप में लिख सकते हैं। तो ये क्या होगा
सर आप कैसे मानेंगे कि वो तीन बटा नौ ही होगा?
ये बताइए पहले आपके यहाँ। ठीक, इसे कन्वर्ट करने का तरीका हम लोग बाद में पढ़ेंगे, जब हम लोग दशमलव अध्याय पढ़ेंगे तो वहां पढ़ेंगे। अभी इसको केवल अभी में क्या पढ़ना है, केवल परिमेय संख्या पढ़ना है। हम इसमें उलझा कर नहीं रखेंगे, ये पढ़ा रहे हैं फिर आवर्त सारणी पढ़ाना शुरू कर दें, हमें वो नहीं पढ़ाना है, आवर्ती दशमलव नहीं पढ़ाना है। अभी हम लोग क्या पढ़ना है, केवल परिमेय संख्या, हमारा मेन फोकस परिमेय संख्या पे। यदि आपका दिया है कणी में चार, या चार का वर्गमूल निकले, तो क्या इसका मान कितना आएगा? प्लस माइनस दो होता है। क्यों होता है ये हम लोग वर्गमूल में देखेंगे। तो ये भी क्या है, इसका भी बटा, माने किसी पूर्ण संख्या का यदि वर्गमूल निकाला जाए तो एक पूर्णांक प्राप्त होता है और प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या होती है। Concept clear?
Yes.
कोई डाउट?
No sir.
तो परिमेय संख्या किसे कहते हैं? क्या अभी भी आपको कोई समस्या आ रही है या किसी को लग रहा है कि परिमेय संख्या क्या है? तो जरा आप बताइएगा, क्या यह परिमेय संख्या है? जीरो दशमलव चार तीन पाँच छः पाँच छः पाँच छः लगातार पुनरावृत्ति हो रही है, तो क्या यह एक परिमेय संख्या है?
जी सर है।
आनंद जी बताएं।
हाँ सर, पुनरावृत्ति हो रही है।
तो पुनरावृत्ति हो रही है तो क्या परिमेय संख्या होगी?
यस सर है।
कैसे होगी देखते हैं। ये हो जाएगा फोर थ्री फाइव सिक्स के ऊपर।
बारह।
अब इसे बाद में बदलना सिखाएंगे क्या है, मतलब इसे बाद में p बटा q के रूप में लिखा जा सकता है, अर्थात यह भी एक परिमेय संख्या हुआ। कोई समस्या, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं ना? अब यदि किसी पूर्ण संख्या का अगर वर्गमूल ना निकल पाए तो वह संख्या क्या कहलाती है?
अपरिमेय संख्या।
अपरिमेय संख्या कहलाती है। माने जो संख्याएं परिमेय संख्या नहीं है वे सभी संख्याएं क्या होंगी? अपरिमेय संख्या। ठीक, अब आगे देखिए कैसे, जैसे दो करणी में छत्तीस, यह एक परिमेय संख्या है या अपरिमेय संख्या है? दो करणी में छत्तीस
सर परिमेय संख्या है।
क्या है, कैसे?
परिमेय संख्या। सर जो थर्टी सिक्स है उसका वर्गमूल जो होगा वो
हाँ, ये हो जाएगा दो करणी में ये छह गुणे छह जोड़ा बनकर दो गुणे छह बराबर बारह, तो बारह क्या है? एक।
परिमेय संख्या है।
कोई समस्या, कोई दिक्कत?
No sir.
चलिए ये मिटा दें, Screenshot लेना चाहे आप ले लीजिएगा, वरना हम लोग आगे बढ़ें।
Yes sir.
अगर यही प्रश्न इस प्रकार से दे दे, माइनस करणी में सोलह, तो क्या यह एक परिमेय संख्या है या नहीं?
जी सर है।
कैसे?
सोलह का वर्गमूल चार होगा और माइनस चार वापिस।
अब माइनस चार, तो यह भी क्या होगा?
चार बटा परिमेय संख्या।
परिमेय।
परिमेय संख्या। क्लियर हो रहा है?
हाँ सर।
कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है ना? कोई दिक्कत, कोई समस्या? ये था हमारी परिमेय संख्या की कहानी। जो संख्याएं परिमेय संख्या नहीं होती वे सभी अपरिमेय संख्या। माने यदि किसी पूर्ण संख्या का वर्गमूल एक पूर्णांक संख्या नहीं प्राप्त होती तो सभी क्या कहलाती हैं?
अपरिमेय।
अपरिमेय संख्या कहलाती है। जैसे अगर हम अंडर रूट टू का मान निकालें तो एक दशमलव चार एक चार एक पांच डॉट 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 बढ़ता जाएगा। मतलब अगर इसे हम p बटा q के रूप में लिखना भी चाहें तो क्या हम इसे लिख सकते हैं?
नहीं सर।
अगर इसे हम p बटा q के रूप में लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते। और जब नहीं लिख सकते उस दशा में, उस कंडीशन में यह क्या होगा? यह एक अपरिमेय संख्या होगा। क्या होगा? यह एक अपरिमेय संख्या होगा। कोई समस्या? चलिए और आगे देखते हैं हम लोग। दो करणी में छह, क्या यह एक परिमेय संख्या है?
नहीं।
जब परिमेय संख्या नहीं है तो क्या होगी?
अपरिमेय।
Concept clear? यदि परिमेय नहीं है तो क्या होगी? बस, जब परिमेय नहीं है तो बस, इससे ज्यादा नहीं पढ़ना है। और आगे देखते हैं हम लोग, क्योंकि तोड़ेंगे तो टूटेगा ही नहीं, क्योंकि पूर्ण वर्ग संख्या। ठीक, आप बताइएगा क्या यह एक परिमेय संख्या है? करणी में आठ बटा दो, क्या यह एक परिमेय संख्या है या नहीं?
नहीं सर, नहीं है, अपरिमेय संख्या।
नहीं है सर, नहीं है।
वर्ड कहाँ है?
वर्ग नहीं बनेगा तो ये हो जाएगा दो करणी में दो बटे दो, दो दो कैंसिल, करणी में दो और करणी में दो एक परिमेय संख्या नहीं है तो क्या होगी?
दो। अपरिमेय संख्या।
अपरिमेय संख्या होगी। क्लियर हो रहा है? तो गणित समझ में आना चाहिए, पढ़ाते सब है, समझ में आना चाहिए कॉन्सेप्ट। अब बताइएगा ये परिमेय संख्या है या नहीं?
नहीं, क्यों? क्योंकि यह पूर्ण संख्या नहीं है, इसका वर्गमूल एक पूर्णांक नहीं प्राप्त होगा, इसलिए यह परिमेय नहीं है। तो क्या होगी? अपरिमेय। समझ में आ गया? देखिए दिक्कत जहां रहे आप पूछ सकते हैं हमसे।
Five five.
अगर कोई टॉपिक आपको लग रहा है सर तो भूल गए, नहीं पढ़ाए, तो लास्ट में जब खत्म हो जाए तब कहा कि सर नहीं पढ़ाए। हो सकता है कि हम एक स्टेज बाय स्टेज चल रहे हो। ठीक, चलिए आपने कह दिया तो इन्होंने पूछ दिया, क्या नाम है आपका? इन्होंने पूछा पाई, तो पहले हम इन्हीं से पूछते हैं पाई क्या है। जब तो पता तो होना चाहिए पाई क्या है। चलिए बताएं कोई पाई क्या है, कोई भी बता सकता है। चलिए इसका इसको जानते क्या कहते हैं? भूगोल वाले अगर इसे बना दे इसको पृथ्वी कहेंगे, और गणित वाले बना दे तो सर्कल कहेंगे ना, माने वृत्त कहते। किसी भी वृत्त के परिधि और व्यास का अनुपात, किसी भी वृत्त के परिधि और व्यास का अनुपात बाईस अनुपाते सात होता है, अर्थात बाईस बटे सात होता है। उसे ग्रीक भाषा के पाई से निरूपित करते हैं, अर्थात पाई का एक मान बाईस बटे सात होता है। क्या होता है? बाईस बटे सात होता है।
एक बार फिर से सर।
किसी भी वृत्त के परिधि और जो व्यास का अनुपात होता है वो बाईस अनुपाते सात होता है, अर्थात बाईस बटे सात होता है। उसे ग्रीक भाषा के पाई से एक सिंबल से निरूपित करते हैं, जिसका एक मान बाईस बटे सात होता है, जबकि दूसरा मान तीन दशमलव एक चार पाँच एक पाँच नौ दो डॉट डॉट होता बढ़ता जाता है।
सर जरूरी है।
अर्थात पाई स्वयं एक अपरिमेय संख्या है, जबकि पाई का मान एक परिमेय संख्या है। अद्वैत सिद्ध हुआ, पाई स्वयं एक अपरिमेय संख्या है, जबकि पाई का मान एक परिमेय संख्या है, क्योंकि इसे p बटे q के रूप में लिखा जा सकता है और इसे p बटे q के रूप में नहीं लिखा जा सकता। इस प्रकार यह पाई स्वयं एक अपरिमेय संख्या है, जबकि पाई का मान एक परिमेय संख्या है। आप कोई समस्या पूछ सकते हैं? क्लियर हुआ? सर लास्ट में पूछना, हम कुछ और बताने वाले थे, आपने काम कैसे बता ही देते हैं। अच्छा, आपके प्रश्न का जवाब नहीं देंगे तो कहेंगे मास्टर कुछ नहीं आता।
नहीं।
थोड़ा हम स्टेप बाय स्टेप चलते ताकि कुछ समझ में आए।
सर पाई पाई का मान बाईस बटा सात ही क्यों होता है?
आप सॉल्व कर देख लीजिएगा। परिधि क्या होती है?
Pi are.
Two pi r, two pi r बराबर, तो ये क्या होती है? डी बराबर टू are व्यास, ठीक।
इसमें पाई आर
यहाँ पे ये काट दिया, इधर इसका मान रख दीजिएगा दो गुणे पाई का मान अगर हम रखते हैं बाईस बटा सात गुणे आर, ये मैथमेटिकल प्रूफ होगा।
वही तो पूछ रहे हैं सर।
मैंने सिंपल भाषा में जो ये, ये प्रूफ करना था ये हमने बता दिया, इसका रेशियो कि बाईस बटा सात कैसे होगा। इसकी इसको बराबर पाई लिखेंगे, इसके अनुपात बराबर, और प्रूफ करेंगे बाईस रेशियो सात आ जाएगा। काट के देख लीजिएगा, टू टू से कट गया, आर आर कट गया, इसका मान बाईस बटा सात है, आर बराबर बाईस बटा सात। अभी आज तक ये ज्ञात ही नहीं पाएगा पाई का वास्तविक वैल्यू कितनी होगी। ठीक, अलग अलग गणित की अलग अलग बातें कह के गए, ये सब अंदर ही गुण बातें हैं। आप लोगों को पढ़ने आ रहे हैं टीटी का तो बस उतना ही पढ़ लिया जाए, TET CTET SuperTET के लिए ही इतना इनफ है। यहां से अगर कोई समस्या जन्म ले रही हो तो आप हमें बताएं ताकि हम उस पर काम कर सके और हम लोग इसी क्रम में और आगे बढ़ सके। कोई दिक्कत हो? कोई दिक्कत नहीं है।
नहीं सर।
अब और आगे बढ़े थोड़ा सा, चलो अब आगे बढ़ेंगे, कुछ होमवर्क लिखेंगे, इसको मिटा दें।
यस।
उस होमवर्क का जवाब आप दो रे में देंगे। पहली बात तो एक बात और हम जानते हैं, अगर हम परिमेय संख्या पढ़ते हैं, अगर हम अभी क्या पढ़ रहे थे संख्या, अच्छा वास्तविक संख्या जानते क्या है? जिसमें परिमेय और परिमेय मिलाकर वास्तविक संख्या रियल नंबर के। अगर संख्या की बात करें तो हमने यहाँ देखा एक परिमेय संख्या हमने देखा, यहाँ पे हमने क्या देखा, ऐसे लिखेंगे तो एरो हो जाएगा परिमेय संख्या। क्या लिखा हमने? परिमेय, यहां लिखते हैं हम आप परिमेय के अंदर हम देखते हैं, परिमेय संख्या अगर अगर अंदर हम लोग देखते हैं तो हमें क्या मिलता है, क्या मिलता है? सभी पूर्णांक आते हैं, धन पूर्णांक, ऋण पूर्णांक सभी आते हैं। फिर इसके अंतर्गत क्या आता है? पूर्ण संख्या। फिर इसके अंतर्गत क्या आती है? मतलब एक परिमेय संख्या पूर्णांक टूट कर हो सकता है, पूर्ण संख्या हो सकता है, प्राकृतिक संख्या हो सकता है। माने इन सभी को हम क्या कर सकते हैं? परिमेय संख्या के रूप में लिख सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अपरिमेय को, ये लास्ट हमने यही सीखा था ना, प्रत्येक प्राकृतिक संख्या परिमेय संख्या हो सकती है, लेकिन प्रत्येक परिमेय संख्या प्राकृतिक संख्या नहीं हो सकती। एक पूर्ण संख्या एक परिमेय संख्या हो सकती है, लेकिन प्रत्येक परिमेय संख्या।
कॉन्सेप्ट हुआ क्लियर? ठीक। अब आपका होमवर्क क्या है, आपको मैं कुछ संख्या दूंगा, उसे यह बताना है यह कौन सा इसमें से निम्नलिखित में से परिमेय है और कौन सा उसमें से अपरिमेय। अपना डायग्राम बना लीजिएगा, अब उसे लिख दीजिएगा छांट के, वो आपकी जिम्मेदारी है। ठीक, माइनस तीन बट्टा सात, क्या ये परिमेय का परिमेय?
परिमेय
ठीक, वो आप लिखिएगा कौन सा है कौन सा नहीं। कड़ी पांच बटा नौ, ये माइनस तीन बटा सात कड़ी में माइनस बारह, बारह बटा माइनस उन्नीस, सत्रह बटा सोलह, फाइव सैंतीस कड़ी पाँच बटा नौ, पाई सोलह माइनस सत्रह, ये सड़सठ कर लीजिए। इसको आपको छांट के लिखना है, निम्नलिखित में से कौन सा परिमेय है और निम्नलिखित में कौन सा अपरिमेय। ये आपकी जिम्मेदारी है, आपको लिखना है। मैंने आपको सवाल दे दिया है, बाकी जिम्मेदारी तो आपकी तो बनती है, सब मेरी ही बनेगी,
अभी सर।
चाहे जब करिएगा आपकी मर्जी। ठीक, इससे बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। अब आइए और देखते हैं, इसी में हम लोग समतुल्य परिमेय संख्या का समतुल्य भिन्न भी देख लेते हैं। ठीक, ये मिटा दें,
यस।
कोई दिक्कत हो कोई समस्या हो जरूर बताइएगा, कोई समस्या नहीं है ना? मिटा इसको। एक प्रश्न ये उठता है, इसे कोई परिमेय संख्या लेते हैं, जैसे मान लीजिए यही ले ले जो पहला विचार है, अगर हम इसके अंश और हर में दोनों में अगर हमने दो से गुणा किया तो क्या हो जाएगा, माइनस छह बटे, तो यह अभी क्या है, इसके समतुल्य परिमेय संख्या प्राप्त हो। कैसे है, इसके समतुल्य, इसके समान, यहाँ पे यही है माइनस तीन बटे सात गुणे ऊपर चार से नीचे से भी चार से, तो माइनस बारह बटे माइनस प्लस अट्ठाईस, तो क्या है समतुल्य। समझ में आया? जैसे माइनस तीन बटा सात गुणे माइनस एक गुणे माइनस एक, ऊपर क्या हो जाएगा माइनस गुणे माइनस प्लस, समान चिन्हों का गुणा धनात्मक होता है, तीन बटे इसके समतुल्य है। अगर अंश और हर में या p बटा q में p और q में समान पदों से गुणा करते हैं तो उसका क्या होता है, समतुल्य परिमेय संख्या प्राप्त होती है। अगर इसी समतुल्य परिमेय संख्या को, जैसे यहां से अगर इसको उठा लिया जाए, माइनस बारह बटे अट्ठाईस समतुल्य को अंश और हर में समान संख्या से भाग दिया जाए तब कितना प्राप्त होगा, माइनस तीन बटा, इसे सरलतम रूप कहते हैं, परिमेय संख्या का सरलतम रूप कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, परिमेय संख्या का सरलतम रूप कहते हैं। कोई दिक्कत? इसी है। अभी डिवाइड भाग दे देंगे अगर इसमें हम छह से, तो क्या हो जाएगा तीन, और यहाँ ये क्या हो गया तीन बटे आठ, इसका क्या हो गया सरलतम रूप, ये भी क्या हो गया। कोई दिक्कत, कोई समस्या बताएं आप लोग, कोई दिक्कत नहीं है ना? चलिए एक प्रश्न यहां से और बनेगा और पूछ भी चुका है आपके परीक्षा में, ऐसी बात नहीं नहीं पूछा है। दो संख्याओं के बीच में कितनी परिमेय संख्याएं होती? अनंत होती।
अनंत।
दो परिमेय संख्याओं के बीच में कितनी परिमेय संख्याएं?
अनंत।
अनंत होती है। क्या होती है? अनंत होती है। दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनंत संख्याएं होती,
तो नंबरों के बीच में भी तो अनंत नहीं है।
अनंत होती है। दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनंत संख्याएं होती। लिखते जाइएगा, सब पूछे जाने वाले सवाल है, पूछे गए हैं परीक्षा में। ठीक, फिर आगे देखेंगे, दो परिमेय संख्याओं का योगफल, दो परिमेय संख्याओं का योगफल सदैव एक परिमेय संख्या होता है।
परिमेय संख्या।
दो परिमेय संख्याओं का योगफल सदैव एक परिमेय संख्या होता है। फिर और लिखेगा, दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल, दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल एक परिमेय संख्या होता है।
कोई दिक्कत? कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ?
यस।
आओ कोई मन में कोई क्रॉस क्वेश्चन हो तो ठीक है, नहीं इसको यहीं क्लियर कर दिया जाए। और इस वीडियो की लिंक आपको कहाँ से मिलेगी, अगर आप लोग लिंक देख रहे हैं तब टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करिएगा, सर्च करिएगा दुर्गेश सर बिना स्पेस दिए, फिर E-Learning with Durgesh sir जुड़िएगा। दुर्गेश सर टेलीग्राम पे सर्च करिएगा Durgesh sir, E-learning with Durgesh Facebook page, Telegram वहाँ पे कर सकते हैं। ऑनलाइन क्लास के लिए six three zero six three double four three six seven या seven three double five one seven nine zero one two पे व्हाट्सएप पे कॉल करके ऑनलाइन क्लास संबंधित कोई भी जानकारी आप ले सकते हैं। अन्य कोई समस्या होगा आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। एक छोटा सा प्रश्न हम आपको छोड़ते हुए जा रहे हैं कि दो अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल सदैव होता है। ये प्रश्न आप हमें जवाब दीजिएगा कि दो अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल सदैव होता है, क्या होता है? ये आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि क्या होता है। दो अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल सदैव होता है, क्या होता है? ये आप लोग लिखकर बताइएगा कल। ठीक, उम्मीद करते हैं कल आप इस बात को क्लियर करेंगे कि दो, और आप खोज कर लाएंगे, ये नहीं कि हम बताएंगे, आप ही को खोजना है। ठीक, एक प्रश्न और लिखेगा, एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल सदैव होता है। एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल सदैव होता है, क्या होता है? राम जाने। ठीक, इसका भी जवाब आप कहाँ देंगे हमें? कमेंट बॉक्स में ही दीजिएगा। ठीक, कोई समस्या किसी को, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं है ना? ये टॉपिक क्लियर हुआ? क्लियर हो गया ना?
सर वो नंबर व्हाट्सएप नंबर है।
कौन सा ये ये ऑफिस का नंबर दोनों है, ये ऑनलाइन क्लास के लिए, इस पर व्हाट्सएप नहीं चलता, इस पर व्हाट्सएप चलता है दोनों। ये ऑनलाइन क्लास के लिए आप यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं।
सर वो क्वेश्चन
ठीक, और कोई दिक्कत आप लोग को यहाँ इसमें कोई दिक्कत?
नो सर।
कोई दिक्कत नहीं है ना? कुछ पूछना है जो मन में लगाओ कि सर पढ़ाए हमको समझ में नहीं आया, ऐसी कोई बात? जितना टॉपिक आपने पढ़ा उसको समझ में आ गया?
सर यही वाली एक बार और रिपीट कर दीजिए।
ये वाला किसी भी भिन्न परिमेय संख्या जब भिन्न पढ़ेंगे तो फिर एक बार पढ़ेंगे।
हाँ सर, ये और एक बार और।
किसी भी परिमेय संख्या जो समतुल्य परिमेय संख्या होती है सदैव एक परिमेय संख्या ही होती है और ये सरलतम रूप होता है। किसी संख्या से गुणा करिए, चार से करिए, आठ से करिए, बाईस से, दोनों पक्षों में ए और बी, पी और क्यू माने अंश और हर में सदैव बराबर करेंगे तभी जाके होगा। जैसे यहाँ पे एक बात और हम आप जानते रहिएगा, जैसे यदि दिया है ए बटे बी को लिख सकते हैं ए अनुपाते बी लिखा जा सकता है, इसे भी लिख सकते हैं ए डिवाइडेड बाई, माने इसे हम तीन तरह से लिख सकते हैं। ए बटे बी को लिख सकते हैं ए अनुपाते बी, और फिर लिख सकते हैं कि ए डिवाइडेड बाई बी। आपके ऊपर है कैसे आपको पढ़ना। फिर कोई समस्या जन्म ले रही है तो फिर पूछिए आप, कोई समस्या नहीं है। चलिए आज के लिए इतना ही, और आप लोग इसे देख लीजिएगा, और अगर आपको सब बेहतर लगे तो और लोगों तक जरूर पहुंचा दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। Online class, notes, video lecture, practice set सब कुछ आपको E-Learning with Durgesh पर मिल जाएगा। अगर आप तैयारी कर रहे हैं अपनी बेहतर तो E-Learning with Durgesh पर आपका मोस्ट welcome है। और आप लोगों को कोई समस्या नहीं है, आप लोग भी जाके घर से एक बार वीडियो देख लीजिएगा, पूरी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगी, क्योंकि जैसे आप पढ़ते हैं सशब्द आप घर पे देख पाएंगे। उम्मीद करते हैं कि आज आपको परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या पूरी तरह से कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। ठीक है, इसके बाद कल हम लोग छोटा टॉपिक लेंगे, आ, पहले आपके प्रश्नों का जवाब देंगे, फिर उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कल रूल ऑफ डिविजिबिलिटी, विभाज्यता का नियम, जो आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। ठीक, कॉन्सेप्ट क्लियर, चलिए thank you.